नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HPSSC का प्रीवियस पेपर। HPSSC का प्रीवियस पेपर है, इसका आज हम जीके का सेक्शन डिस्कस करेंगे। पिछले कल हमने HP GK डिस्कस किया था, तो आज हम हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है लगभग लगभग हिस्ट्री और HP GK इन दोनों को बराबर ही वेटेज जो है वो दी जा रही है, तो इन दोनों के ऊपर अच्छी कमांड होगी तो अच्छे स्कोर आप कर पाएंगे। 85 क्वेश्चन से अभी हम स्टार्ट करेंगे। बोलते हैं in Buddhism bull is related to what incident of Buddha's life. ये पेपर देखो अभी संडे को, लास्ट संडे को कंडक्ट करवाया गया था, तो हर एक क्वेश्चन को डिटेल से देखेंगे। बौद्ध धर्म में बैल का जो संबंध है वो बुद्ध जीवन की किस घटना से है? बौद्ध धर्म में ये जो बैल का संबंध है ये बुद्ध जीवन में जो है वो उनकी जन्म की घटना से है। बर्थ ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। देखो इसी तरह के कुछ साइन और भी हैं, जैसे कि ये जो बुल हो गया, बुल, बुल जो है उनके बर्थ को लेकर है, उनके जन्म को लेकर है। घोड़ा जो है, घोड़ा भी है, घोड़ा एक साइन है जो गृह त्याग को लेकर है। स्तूप जो है, स्तूप उनकी मृत्यु को लेकर साइन माना जाता है। तो ये तो बेसिक सी बातें होंगी। बौद्ध धर्म में जो है वो तीन रत्नों की बात की गई है, त्रिरत्न की बात की गई है। इसमें बुद्ध, संघ और धम्म, ये तीन चीज़ें आती हैं, बुद्ध, संघ और धम्म। और बौद्ध की जो था वो चार संगीतियाँ हुई थी। बौद्ध धर्म में चार संगीतियाँ हुई थी। पहली संगीति जो था वो राजगृह में हुई थी, अजातशत्रु के कार्यकाल के दौरान हुई थी। दूसरी संगीति वैशाली में हुई थी, कलाशोक के कार्यकाल के दौरान हुई थी। तीसरी संगीति जो था वो पाटलिपुत्र में हुई थी, अशोक के कार्यकाल के दौरान हुई थी। और चौथी बौद्ध संगीति कुंडलवन में हुई थी, कनिष्क के कार्यकाल के दौरान हुई थी। बुद्ध का जन्म जो है वो माना जाता है कि लुम्बिनी में हुआ था, ये भी याद रखिए, गौतम बुद्ध की बात की जा रही है। तो ये बेसिक बेसिक क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, 86 क्वेश्चन बोलते हैं whose achievement are recording recorded in the Allahabad pillar inscription. किसकी उपलब्धियां इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में दर्ज हैं? देखो ये जो इलाहाबाद पिलर इंस्क्रिप्शन है इसमें किसकी जो अचीवमेंट्स हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं। इसमें समुद्रगुप्त की अचीवमेंट्स रिकॉर्ड की गई हैं। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब समुद्रगुप्त की अचीवमेंट इसमें रिकॉर्ड की गई है। समुद्रगुप्त के बारे में पहला क्वेश्चन तो ये है कि समुद्रगुप्त को जो है वो भारत का नेपोलियन कहा गया है। और भारत का नेपोलियन इनको किसने कहा था? इनको भारत का नेपोलियन वी ए स्मिथ ने कहा था। वी ए स्मिथ का नाम याद रखिएगा कि इन्होंने इनको भारत का नेपोलियन कहा था। तो ये दो तीन क्वेश्चन तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है समुद्रगुप्त के बारे में। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बच गया वो है कविराज की उपाधि भी इन्होंने जो था वो धारण की थी, कविराज, ध्यान रखिएगा। तो ये सारा इनके बारे में क्लियर हो गया। और अगर बात करें चंद्रगुप्त के बारे में, तो चंद्रगुप्त के बारे में पहला क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चंद्रगुप्त के कार्यकाल के दौरान कौन कवि थे? तो कालिदास इनके कार्यकाल के दौरान हुआ करते थे। एक तो कालिदास का नाम याद रखना है। दूसरा क्वेश्चन आपको ये याद रखना है कि इनको अन्य किस नाम से जाना जाता था? विक्रमादित्य भी इनको कहा जाता था। तो ये भी इनके बारे में हो गया।
नालंदा यूनिवर्सिटी है, नालंदा यूनिवर्सिटी जो था वो किस गुप्त शासक के द्वारा बनवाई गई थी, स्थापना किसके द्वारा करवाई गई थी? तो कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा जो था वो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना जो था वो करवाई गई थी। कुमार गुप्त प्रथम का नाम भी आप याद रखिए, इन्होंने क्या किया था। 87 क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं आइडल ऑफ डांसिंग गर्ल जो कि ब्रॉन्ज में है is found in which of the following civilization. तो ये जो नर्तकी की एक कांस्य की मूर्ति प्रदान हुई है ये कहाँ से हुई है? अब देखो ये तो बिल्कुल आसान करके क्वेश्चन इन्होंने पूछ लिया है यहाँ पर कि इंडस वैली साइट आप सही आंसर कर देंगे, ऑप्शन बी जो है आप सही आंसर कर देंगे कि इंडस वैली साइट में ये डांसिंग गर्ल की जो ब्रॉन्ज का आइडल है वो मिला है। देखो इंडस वैली साइट्स में भी फर्दर साइट्स आके चलती हैं, जैसे कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, तो कौन सी साइट में ये मिलती है? तो ये जो है मोहनजोदड़ो साइट में मिलती है, जो कांसे की बनी हुई एक नर्तकी है, इसकी मूर्ति जो वहाँ पर मिलती है। मोहनजोदड़ो में मृतकों का टिल्ला भी मिलता है, स्नानागार भी मिलता है। और हड़प्पा की बात करें तो हड़प्पा में जो है वो कांसे का एक बना हुआ दर्पण आप कह लीजिए, दर्पण टाइप में कुछ मिलता है। बर्तन पर मछुआरे के चित्र मिलते हैं, धो, धोती पहने हुए एक मूर्ति मिलती है। तो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो कहाँ पर मिलती हैं? हड़प्पा में मिलती हैं। और अगर इंडस वैली साइट्स के बारे में कुछ और भी क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में, तो पूछा गया है कि हड़प्पा की खोज किसने की थी और कब की थी। तो हड़प्पा की खोज 1921 में की गई थी, दयाराम साहनी के द्वारा जो था वो की गई थी। वो हड़प्पा के बारे में भी बातें आपने याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है जी 88 क्वेश्चन, बोलते हैं the famous peacock throne of Shahjahan was taken away in 1739 by. तो शाहजहां का जो प्रसिद्ध मयूर सिंहासन था वो 1739 में किसके द्वारा छीन लिया गया था? ये किसके द्वारा छीन लिया गया था? ये पर्शियन इन्वेडर नादिर शाह के द्वारा जो था वो छीन लिया गया था। नादिर शाह का नाम याद रखना है। दूसरा याद रखना है कि ये एक पर्शियन जो आक्रमणकारी था, ये पर्शियन था और थर्टीन सेवेंटी नाइन में, थर्टीन, थर्टीन, सेवनटीन थर्टी नाइन में जो था वो इसने ये शाहजहाँ ये थ्रोन जो था वो छीन लिया था। देखो इसके बारे में भी क्वेश्चन एक बनता है कि नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया था 1738-39 के बीच में, और इसने भारत में जो था वो काफ़ी लूटपाट मचाई थी और मुगलों को जो था वो इसने हरा दिया था, यहाँ पर पराजित कर दिया था मुगलों को, और उसके बाद फिर से ये वापस जो था यहाँ से लौट गया था और उस दौरान जो था ये यहाँ से जो पिकॉक थ्रोन था उसको जो था छीन कर ले गया था, ये ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है 89 क्वेश्चन। 89 क्वेश्चन में क्या पूछते हैं, Jahangir was the ruler of which dynasty. अगर देखो बात की जाए कि जहांगीर किस वंश का शासक था तो बिल्कुल आसान है, मुगल, आप बिल्कुल सही आंसर कर देंगे इसका, ये मुगल वंश का शासक जो था वो हुआ करता था। अब ये मुगल वंश का शासक था जहांगीर, ये बिल्कुल सही बात है। अब यहाँ से एक क्वेश्चन तो आप जहांगीर के बारे में पहले याद रखिएगा कि जहांगीर का बचपन का नाम क्या था। तो जहांगीर का बचपन का नाम जो था वो क्या था, सलीम इनका बचपन का नाम था। अब सलीम इन्हें कहा जाता था। और जहांगीर के पिता का क्या नाम था, जहांगीर के पिता थे अकबर। अकबर के बाद जो था वो जहांगीर राजा बने थे। और नवरत्न किसके कार्यकाल के दौरान हुआ करते थे, नवरत्न जो था वो अकबर के कार्यकाल के दौरान हुआ करते थे। और जहांगीर ने जो था वो कौन से सिख गुरु को जो था फांसी की सज़ा सुनाई थी। तो जहांगीर जहांगीर ने जो था गुरु अर्जन देव को जो था, गुरु अर्जुन देव को जो था इन्होंने फांसी की सज़ा सुनाई थी। और गुरु अर्जुन देव कौन से नंबर के जो थे वो सिख गुरु थे, ये पाँचवें नंबर के सिख गुरु थे, इनको फांसी की सज़ा जहांगीर की द्वारा सुनवाई गई थी। अब एक क्वेश्चन और बनता है कि गुरु ग्रंथ साहिब का जो आकलन था या फिर संकलन था वो किसने किया था? गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन जो था वो गुरु अर्जुन देव जी के द्वारा ही जो था वो किया गया था। तो ये सारा क्लियर हो गया मुगलों के जहांगीर के बारे में। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, बोलते हैं the reputed musician duo Tansen and Baiju Bawra flourished during the reign of. तो बोलते हैं प्रतिष्ठित संगीतकार जोड़ी जो थी, जो तानसेन और बैजू बावरा की थी, ये किसके शासनकाल के दौरान फले फूले थे? तो ये अकबर के शासनकाल के दौरान फले फूले थे। ऑप्शन सी सही आंसर है अकबर। अब अकबर के शासनकाल के दौरान ये फले फूले। अकबर के बारे में मैंने अभी आपको क्या बताया कि नवरत्न अकबर के कार्यकाल के दौरान हुआ करते थे। अब अगर मान लो आपकी जनरल डिस्कशन चली हुई है और आपसे भी किसी ने पूछ लिया कि क्या तानसेन जो था वो अकबर के नवरत्नों में आता था, तो आपका आंसर क्या होगा कि जी बिल्कुल आता था तानसेन। अकबर के नवरत्नों में एक तो तानसेन आता था, एक बीरबल आता था, एक अबुल फजल आता था, एक फैजी आता था, आता था, एक टोडरमल आता था, एक राजा मानसिंह आता था, एक अब्दुल रहीम खान खाना आता था, मुल्ला दो प्याजा आता था, हकीम हुमाम आता था। ये नौ लोग जो था आते थे, इसीलिए इनको नवरत्न भी कहा गया। ये ध्यान रखना है अकबर के नवरत्नों के बारे में आपने। और अकबर ने जो क्वेश्चन मैंने बहुत बार आपको बताया है कि इसने दीन इलाही की स्थापना करवाई थी 1582 के आसपास। अकबर के कार्यकाल के दौरान जो था वो पानीपत की दूसरी लड़ाई भी हुई थी। पानीपत की दूसरी लड़ाई जो था वो 1556 के आसपास जो था वो हुई थी। 1556 भी याद रखना है। और पानीपत की पहली लड़ाई कब हुई थी? पानीपत की पहली लड़ाई 1526 के आसपास हुई थी। और उसके बाद पानीपत की एक लड़ाई बच जाती है, जो पानीपत की तीसरे नंबर की लड़ाई है, वो कब हुई थी वो आप कमेंट करके बता दीजिए। 91 नंबर क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Humayun tomb was built by, Humayun का जो मकबरा था वो किसके द्वारा बनवाया गया था? देखो हुमायूं का मकबरा जो था वो बनवाया गया था किसके द्वारा? हमीदा बानू बेगम, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर। कहीं कहीं जगह जो है इनका नाम किस तरह से लिखा गया है, कई जगह इनका नाम जो है वो लिखा गया है बेगा बेगम या फिर हाजी बेगम करके भी जो है इनको लिखा गया है। बेगम जो है जरूर नाम के साथ लगा है, बेगा बेगम भी लिखा गया है, हाजी बेगम भी लिखा गया है, ये ध्यान रखना है। अब देखो एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि ये जो हुमायूं का टॉम था इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी जो है वो दर्ज किया जा चुका है। कौन से ईयर में जो था वो इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दर्ज किया गया था? 1993 में जो था वो इसको दर्ज किया गया था। 1993 याद रखना है आपने।
1993 में ही जो था वो कुतुब मीनार और उसके जो मॉन्यूमेंट्स हैं उनको भी जो था वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में जो था वो शामिल किया गया था। एक और इंपॉर्टेंट साइट्स मैंने आपको बताई हैं अजंता साइट्स। अजंता साइट्स को जो था वो सबसे पहली बार जो था वो इंडिया में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। ये कौन सा ईयर था? ये 1983 का ईयर था। 1983 आपने ध्यान रखना है। अगला 92 क्वेश्चन देखिए, 92 नंबर क्वेश्चन में पूछते हैं, the Indian National Congress had passed the famous resolution of non cooperation in 1920 at its session held at. तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 1920 में अपने किस अधिवेशन में जो था वो सहयोग पर प्रसिद्ध प्रस्ताव जो था वो पारित किया था। पता होना चाहिए कि 1920 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का सेशन कब हुआ था, तो इसीलिए मैं ये इंपॉर्टेंट सेशन आपको बताता रहता हूँ ताकि आपको यहाँ से हेल्प मिल सके। तो 1920 का ये कलकत्ता का सेशन था, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। कलकत्ता का ये एक विशेष अधिवेशन जो था वो कंडक्ट करवाया गया था। इसके अलावा इसकी अध्यक्षता जो था वो लाला लाजपत राय ने की थी और 1920 में जो था वो कल जो normal session Indian National Congress का हुआ था वो नागपुर में हुआ था और उसकी अध्यक्षता जो था वो सी वी राघवाचारी के द्वारा की गई थी। परंतु ये जो नॉन कॉपरेशन जो रेजोल्यूशन पास करवाया गया था ये विशेष अधिवेशन में उन कलकत्ता में 1920 में जो था वो पारित करवाया गया था। लाला लाजपत राय इसकी अध्यक्षता कर रहे थे, ये आपने ध्यान रखना है। और भी इंपॉर्टेंट सेशन है इंडियन नेशनल कांग्रेस के, जैसे कि 1924 का बेलगाम का सेक्शन सेशन जिसको महात्मा गांधी ने लीड किया था, 1925 का कानपुर का सेशन जिसको सरोजिनी नायडू ने लीड किया था, 1928 का कलकत्ता का सेशन जिसको मोतीलाल नेहरू ने जो था वो लीड किया था, और 1931 का कराची का सेशन जिसको वल्लभ भाई पटेल ने जो था वो लीड किया था। इसके अलावा देखो इससे पीछे भी चलेंगे जब आप, तब भी 1907 का सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है। ये 1907 का सेशन जो था वो सूरत में हुआ था और रास बिहारी घोष के द्वारा इसको लीड किया गया था। 1906 में जो था वो सेशन कलकत्ता में हुआ था और दादा भाई नौरोजी ने इसको लीड किया था। 1905 में ये सेशन बनारस में हुआ था। बनारस का सेशन जो था वो गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा लीड किया गया था या फिर प्रिजाइड किया गया था, कुछ भी कह लीजिए, ये इसके प्रेसिडेंट थे उस टाइम, ये पता चल गया। 93 क्वेश्चन देखिए, 93 क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, the issue on which of the following movement of 1930 was launched was the, बोलते हैं जिस मुद्दे पर 1930 का सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया था वह कौन सा मुद्दा था? ये मुद्दा था ब्रिटिश सरकार द्वारा नमक एकाधिकार का प्रयोग करना। ऑप्शन सी सही आंसर है, salt monopoly exercise by British government. ये ये था ये मुद्दा, विशेष मुद्दा जो था। अगर आप साल्ट के बारे में जानेंगे तो साल्ट के बारे में दांडी मार्च ही मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है। दांडी मार्च के बारे में देखो एलाइड जैसे एग्जाम्स में पहले पहले तो बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा गया, अब हो सकता है कि छोटे एग्जाम्स में पूछ लिया जाए कि दांडी मार्च कब शुरू हुई थी। ये 12 मार्च 1930 को शुरू हुई थी, 6 अप्रैल 1930 तक जो था ये चली थी, ये भी आपने ध्यान रखना है। और ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन है ये 1930 का आंदोलन है, 1930 में शुरू हुआ था।
ये सब आप यहाँ से ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखिए जी, अगले क्वेश्चन हम बोलते हैं the British introduce the railway in India in order to. तो आपको पता है कि अंग्रेज़ों ने जो था वो भारत में रेलवे की शुरुआत की थी। क्यों उन्होंने रेलवे की शुरुआत की होगी? उन्होंने जो था वो जो ब्रिटिश के जो कमर्शियल और इनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल थे उनको फैसिलिटेट करने के लिए की गई थी। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। ब्रिटिश वाणिज्य और प्रशासनिक नियंत्रण को सुविधा प्रदान करने के लिए इन्होंने ये रेलवे लाइन जो था वो इंडिया में स्टार्ट की थी। अगर इस रेलवे लाइन के बारे में आप जानेंगे, देखो पहली ट्रेन कब चली थी? 1853 में पहली रेलवे लाइन जो था वो बिछाई गई थी। कहाँ से लेकर कहाँ तक थी ये? बॉम्बे से लेकर थाने तक जो था ये बिछाई गई थी। बॉम्बे टू थाने लॉर्ड डलहौजी का ये कार्यकाल था। और दूसरी रेलवे लाइन जो था 1854 में थी, कलकत्ता से रानीगंज के बीच में जो था ये बिछाई गई थी। तो ये आपने ध्यान रखना है पहली और दूसरी रेलवे लाइन के बारे में। जब रेलवे की बात हो रही है, लॉर्ड डलहौजी के कार्यकाल के दौरान जो था ये बड़ी इसमें अचीवमेंट की गई थी। अच्छा, एक क्वेश्चन मुझे कमेंट करके बताइए, जो शिमला कालका रेलवे लाइन है उसको किसने इनाग्रेट किया था? क्या उसको भी लॉर्ड डलहौजी ने किया था या फिर किसी और ने किया था? तो किसी और ने किया था, तो कमेंट करके उनका नाम बता दीजिए। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं जी, who among the following was the first to sign the instrument of accession. निम्नलिखित में से किसने सब, सबसे पहले किसने जो था वो इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर किए थे? इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर सबसे पहले हस्ताक्षर किए गए थे Diwan of Travancore. Diwan of Travancore, option A सही आंसर है। ट्रावनकोर के दीवान ने सबसे पहले हस्ताक्षर किए थे। और देखो ये जो इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन था ये इंट्रोड्यूस किसके थ्रू किया गया था? तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 आपने सुना होगा। ये जो 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था इसके थ्रू जो था वो इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। तो ये भी इंपॉर्टेंट बन जाता है कि 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था इसके थ्रू इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। और सबसे पहले किसने साइन किए वो भी पता चल गया। 96 क्वेश्चन देखिए, पूछते हैं in which region of region did Birsa Munda operate against the Britishers. तो बिरसा मुंडा ने ब्रिटिश के विरुद्ध जो था वो किस क्षेत्र में कार्य किया था? तो इन्होंने जो था वो किस क्षेत्र में कार्य किया था? छोटा नागपुर क्षेत्र में जो था इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जो था वो कार्य किया था। किसने? बिरसा मुंडा ने। बिरसा मुंडा ने किया था, ये आपको ध्यान रखना है। बिरसा मुंडा की जयंती कब मनाई जाती है वो भी पता होना चाहिए। तो बिरसा मुंडा की जयंती जो है वो मनाई जाती है 15 नवंबर को जो है इनकी जयंती मनाई जाती है। ये भी ध्यान रख लीजिए, हो सकता है यही एग्जाम में पूछ लिया जाए। छोटा नागपुर क्षेत्र झारखंड का ये क्षेत्र है, वो भी ध्यान रखिए। झारखंड, झारखंड जहाँ पर कोयले का सबसे अधिक उत्पादन होता है या फिर कोयले की सबसे अधिक खदानें पाई जाती हैं। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें आपको यहाँ से पता चली। अच्छा, एक और बात आज आपसे करंट अफेयर का क्वेश्चन पूछते हैं, उसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। बोलते हैं which country has top the global rating survey as the most popular leader in January 2022।
किस देश के नेता जनवरी 2022 में सबसे लोकप्रिय नेता के रूप में वैश्विक रेटिंग सर्वेक्षण में सर्वोच्च स्थान प्राप्त कर कर आगे रहे हैं? इनका नाम आपको बताना है कि कौन सी ये कंट्री है, ये आप कमेंट करके बता दीजिए। और इस क्वेश्चन के आंसर की बात करें तो टेलीग्राम पर मैं डाल दूंगा। टेलीग्राम पर ज्वाइन करने के लिए at the rate all exam thirty one कुछ इस तरह से सर्च करना, आपको हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। सोलह हज़ार से अधिक लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए ताकि आने वाले एग्जाम्स में आपको भी हेल्प मिलती रहे। और टेलीग्राम पर आपको पता है और भी बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी, बहुत सारे क्वेश्चंस, नोटिफिकेशंस, हर एक चीज़ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पर आपको मिल जाएगी, तो वहाँ पर जाकर आप चेक कर लीजिए। तो आज की वीडियो में इतना ही काफ़ी है। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.